किसी ने सवाल किया है कि जैसे आपने कहाता है कि अगर कोई व्यक्ति सच में प्यार करता है तो आप अपना time और emotions आपको देगा और आपके साथ सुख दुख share करेगा लेकिन शुरुआत में तो सभी time और emotions देते हैं और जो आदमी सभी के साथ ही अपना सुख दुख share करे तो आपसे आपका साथ चाहता है आपसे शादी करना चाहता है साथ emotions जिसको बोलते हैं और दूसरा है कि वो सरफ physical होना चाहता है इसको ही प्यार बोलती है दो इकिसम के प्यार है जो चल रहे है ठीक है अब इसको वासना को भी लोग प्यार ही कहने लेकिन काम वासना और प्यार का part है, दोनों ही साथ में आएंगी, लेकिन अगर आप किसी sister के साथ प्यार करते हो, तो फिर उसमें lust की कोई जगा नहीं है, किसी और cousin relative के साथ आप प्यार करते हो, तो किसी भी दोस्त हो, चाए cousin हो, चाए real हो, कोई भी हो, आपको अगर प्यार करना है, तो उसमें का part नहीं बनता, प्यार completely different चीज है, lust totally different चीज है, और ये तो समाज ने विवस्ता बनाई है, कि जो wife होती है, उसके साथ ये चीज़ें करी जा सकती है, क्योंकि वंश को आगे बढ़ाना होता है, वंश मतलब generation को आगे बढ़ाना होता है, इस वज़े से ये कर सकते हैं, लेकिन अब लोगों ने girlfriend के साथ भी ऐसा करना शुरू कर दिया, और फिर girlfriend बदलते बदलते रहते हैं, और फिर girlfriend का भी लडिकियों को भी इस चीज़ का मजा ने लगा, उनको भी लड़की का अच्छे से हो जाता है, लड़की का अच्छे से हो जाता है, लड़की के जिसम में कुछ रहता नहीं है, उसको लगता है, इसके जिसम का तो एक-एक अंग बहुत अच्छे से देख लिया है, अब कुछ देखने के लिए रह नहीं जाता है, तो छोड़ देते हैं अब इसको, ठीक है ना, फिल लड़की बाद में कहते हैं, मेरा तो sexual exploitation कर दिया, मेरे साथ ना इंसाफी हो गई, तो वो चीज़े होते हैं, तो लड़के ये सब करते हैं, ज्यादा तर लड़के करते हैं, कुछ शरीफ लड़के होते हैं, जो कि शादियां कर लेते हैं, जो केची चीज़ है, वो किसी भाववनाओं के साथ नहीं खेलते हैं, लेकिन ऐसे लोगों की संक कि प्यार दो तरीके के होते हैं जिसको बोग कहते हैं वैसे प्यार नहीं होता हो एक तो ब्डない होता है प्यार वासना वर प्यार के देते हैं किवस्ट वासना को भी आतनी पूच्छा कि शुरू में तो सारी टाइम और इमोशन देते हैं देखो अगर तो लड़का चाहता है सिर्फ लड़का आपके साथ सिर्फ और सिर्फ खेल खेलना चाहता है तो वो कभी भी अपने दिल की बाते नहीं करता है और अगर आप धंग से अब्जर्व करो तो आप देखोगे कि वो सिर्फ आपको सुनता है वो आपको एक ट्रीके से आपके लिए एक एंवार्मेंट क्रियेट क उसको का इसका एक्स्प्ट आके टांके रिश्वास जीतना है तो इसको इमोशनल बाते करने दो इनसको इमोशनल होके उसके साथ उसको अपना समझने लगा चाते हैं चानश चांते है और बस यह text करिए लड़का जैसे कि लूट टाइम टेते टाइम तुब टाइम टेते जो आपसे उसको चाहिए, वो तभी तो मिलेगा, जब आपको time देगा, लेकिन वो emotions नहीं देथा आपको, यहाँ पर ध्यान देने वाली बाते emotions नहीं देगा, वो कभी अपनी weaknesses तुमसे share नहीं करेगा, क्योंकि उसका target ही नहीं emotional attachment, उसको तुमसे emotional कोई लेना देने नहीं है, उसके दिमाग में clear है कि मुझे जल्दी से जल्दी इसको साथ गंदेगाम करने, start कर देने है, online है तो online, और real में है तो real में, तो वो जल्दी से जल्दी चाहता है, और वो अपनी time waste नहीं करता है, तो यह चीज तो है, और दुसी बात है कि, क्या कोई आदमी सभी से अपनी आदमी खिलाडी होता है, वो emotional में जाता ही नहीं है, वो emotions करता है, उसे जो खिलाडी लोग होते हैं, वो इतने जाधा emotional होते भी नहीं है, और अगर उनको कीछीज बात बुरी लगती है, तो वो किसी से अपनी दिल की बात नहीं करते हैं, यह इतने गटिया लोग होते हैं, और उसको कोई मिलनी दात उसने कर लिया, तो इससे भी यह सावज़नी हो जाता कि वो दिल का अच्छा है, कहीं लोग होते हैं, परिशान होते हैं, उनको कहीं न कहीं कुछ चाहिए होता आ, कहीं अपनी फ्रस्टेशन निकालने के लिए, तो वो कर लेते हैं, किसी से बात है, आपनी सुनाओ और निकलो तो इसको भी मतलब ही में ही गिना जाएगा ये बिल की बाते कर ली तो वह मतलब प्यार करने लगा तो ऐसा भी कुछ निया है लोग तिलकी बढ़ास निकालने के लिए आप साइकलोजिस्ट पास जाते हैं तो वहाँ पर वह तो लोग पैसे लेते ह यह सुनने के फालतु की बाते हैं, emotional जो कच्रा है, इसकी सुनने के पैसे लेते हैं, normal लोग जो friends वगएरा है, यह ऐसी किसी को ढूंड लेते हैं, तो सुना देंगे, friendship में तो चलता है, लोग एक दूसरे को अपनी emotional बाते हैं, लेकिन यह तो गलता है न, अपनी बता है और चल करते हैं, इस अच्छ में care करते हैं, इन को आपके सुख दूख से सच में तो जयने को सच में त्लाक से लेता है, जैसे कुछ दो लोग शादी कि यह स्हादी कर लेती हैं, बाद में तलाक हो जाता है, ओटी तक पहूंचे न, मैंने सब चीजें सीखना समझना शुरू कर दिया था और काफी छोटी उमर से मैंने लोगों को काउंसलिंग देना भी शुरू कर दिया था तो मुझे अच्छा से पता है कि जो लोग परफेक्ट होने की बाते करते हैं हमें परफेक्ट लगते हैं वह तो सबसे ज्यादा निकल गई हैं जीत लिया खुद को उनकी बात नहीं करते हैं कि अगर आप कुछ नहीं करते हैं अगर हम कहें देए डिफॉल्ट सेटिंग में चले जाए आदमी की डिफॉल्ट सेटिंग है तो कहीं ने कहीं उसको कोई mental प्रॉब्लम भी होगी emotional प्रॉब्लम भी होगी कहीं मैं foreigners से जाधा बाते कियां starting में तो मैं सिर्फ citizens करता था और काफी मेरेको interest रहता था हमकी culture को जानने का उनकी सौच समझ को जानने का तो काफी बाते किया लेकिन बाते करने यी वाल मेरेको यह समझ में आए कि उस फरक है झी नहीं सरफ language का फरक है और कुछ नहीं की सोच है टॉपिक पर बात करते हैं, वो यह है, कि जो दो लोग सच्चा प्यार करते हैं, दूसरे के साथ, लेकिन वो perfect नहीं है, उनको relationships की समझ नहीं है, उनको समझ नहीं आता है, कि जब उनको गुस्सा आता है, तो उसको कैसे express करना है, क्योंकि जब आद में किसी relationship में होता है, वो द रहे हो, उसकी अपनी ego है, क्योंकि इनसान की जो ego है, वो उसके control में तभी आती है, जब वो उसके उपर control करता है, और इस चीज़ को समझने में, इन control करने में, जिंदगी का अच्छा वक्त निकल जाता है, और बीस-पच्चीस साल तक की उमर तक तो कुछ नहीं पता चलता तो इस बात यह है, कि जहां पर दो लोग सचा प्यार करते हैं, और वहां पर रिष्टे खराब हो जाते हैं, उनका रीजन यही था, कि उनको बस यह समझ नहीं आए, कि ego और गुसा, ये दो सबसे बड़े दुश्मन होते हैं, रिष्टे के, गुसा, चाहे किसी की कितनी भी गुसा ही दिखाते हैं, ठीक है, तो मैं गुसा हा रहा है, थोड़ा प्यार से बात करो, वो सुन लेगा, वो तुमें सपोर्ट करेगा, पर सारा गुसा उसके उपर निकाल लिए गल्ती मत करना, वो छोड़ देगा, क्यों कि कोई टॉलरेट नहीं करता है, और क्यों करना है बिने क्लियर करें, बस बिल्कुल छोड़ देती है, और आगे कुछ क्लियर भी नहीं करती है, तो कुल मिला कि यह है, कि जहां पर वाकी सच्चा प्यार करता है आदमी, वहाँ पर उसका गुसे पर कंट्रोल नहीं होता, और थोड़ी इगो की वज़े से वो परिशान नहीं कि उसको लगता है कि मैं जुठता है, तो कि भूत यह पर प्यार में घुखना चाहिए, प्यार में फिल्कुल भी जगाने देनी चाहिए, गल्ती तुमारी नाभी हो तो भी रire घल्ती तेरी थी यह जां जे तो समझने आ जाती है, तो रिष्ता के रिश्टा अगर एगो को तो आप उसको दीरे दीरे अपने actions से शिखा सकते हो, लेकिन दूसरा विक्ति भी आपके साथ loyal होना चाहिए, वफदार होना चाहिए अगर दूसरा विक्ति आपके साथ loyal नहीं है, वफदार नहीं है, तो आप यह सब expect नहीं कर सकते हैं, आप उसको अपनी लाइफ से परिशान था, लेकिन उसकी सोच घटिया तो नहीं थी, वो ऐसा तो नहीं सोच था जो लड़किया उसके साथ सेक्स कर लोग दिखते हैं, वो यह तो नहीं कहता था कि मेरे स्कीर, तो श्राहि को ketchup करने का की साथ सब्सक्राइब इसको नहीं पर गंवाद इस तरीके है, वे यह तो कहाओ दो, यह मुत सकते हैं उसके की पेसे यह स्क्राइब था तुम कौन सा ही दुनिया में कुछ लेका आते, सब कुछ यही लिया, सब कुछ यही रह जाना है, तो किसी भी तरीके से justify करते हो तो, जो लोग अपरादी होते हैं, किसी को खतम गर देते हैं, वो भी यह सोचते हैं, कि दुनिया पर का फरक पड़ता है, एक दिन तो उसने जा अपर dejar आते हैं,ाउ criticism, न हएमा को एंड़ता हैं, किसी को खतम गरीके से गात पारादी होते हैं, किसी ngay रारीके से एकता हैं, किसी को खतम है, मिलिएके से पतम सिर्शम से अएपरादी kita, बड़ता है, एक ति उन तर वागान है, हाज तुआग से पातते हैं, कि कि यही ग